हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? आपका स्वागत है हमारी क्लास में। My name is Abhijeet Mishra, I am your G educator. आप देख रहे हैं हमारी क्लास current affairs show. Image सही आ रही है? थोड़ी सी धुंधली तो नहीं आ रही? ठीक है, चलो सही आ रही है इमेज तो। Good morning guys, good morning. कैसे हैं आप लोग? आई होप गाइस कि आप अच्छे होंगे, अपना ख्याल रख रहे होंगे और खूब पढ़ाई कर रहे होंगे। दोस्तों डेट है आज 22 September. हमारे पास आपके लिए कौन कौन सी इन्फॉर्मेशन है, हम सारे इन्फॉर्मेशन की बात करेंगे आपसे, तो बने रहे हमारे साथ। और दोस्तों वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। हाँ, जब आप लोग वीडियो को लाइक करते हैं तो हमें मोटिवेशन मिलता है। गाइस वीडियो में कोई क्वालिटी में अंदर तो नहीं कुछ, क्योंकि आज सुबह कैमरे में कुछ धुंधलापन था, हमने साफ तो किया है लेकिन ठीक लग रहा है मुझे, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, चलिए गुड मॉर्निंग गाइस। तो शुरू करते हैं अपना सेशन आज का। और आज की जो इन्फॉर्मेशन शुरुआत होगी हमारी, वो शुरुआत होगी हमेशा की तरह हमारे मोटिवेशनल कोट के साथ। आज का जो हमारा मोटिवेशनल कोट है गाइस, वो क्या है? लिखा है work hard, work hard and be nice to people, work hard and be nice to people. दोस्तों वर्क हार्ड तो आप करते ही हैं। दोस्तों मैं हमेशा बोलता हूँ कि लाइफ में सबसे ज़रूरी क्या है, तो सबसे ज़रूरी लाइफ में ये होता है कि यार हम हेल्दी हैं, हम जिंदा हैं और हम ठीक से काम कर रहे हैं, है ना गाइस। वरना कोविड नाइन्टीन में बड़े बड़े अमीर व्यक्ति भी जिंदा नहीं रह पाए। तो अच्छी बात क्या है दोस्तों कि हम जिंदा हैं और हम ठीक से काम कर रहे हैं। और दोस्तों इस लाइफ में सच्चाई ये भी है कि आप कितनी मेहनत करो ना करो दोस्तों, जो आप पर उंगलियां उठाते हैं उनकी टेंशन मत लो बिल्कुल भी, क्योंकि दोस्तों वो तुम्हें खाना नहीं खिलाने वाले। ये तुम्हारा अपना डिसीजन था, तुम्हें गवर्नमेंट जॉब करनी है यार। मैं मैं बोला मैक्सिमम क्या हो जाएगा, मैक्सिमम ये हो जाएगा तुम्हारा सिलेक्शन नहीं होगा, मैक्सिमम ये हो जाएगा यार कि तुम सड़क पे आ जाओगे, लेकिन तुम अपने लिए रहोगे यार। तुम्हें अपने निर्णय पे हमेशा गर्व रहेगा हमेशा कि यार ये निर्णय हमने लिया था लाइफ में, बट ये होने वाला नहीं। आप मेहनत करेंगे तो आपके साथ अच्छा ही होगा। और एक बात और, जब आप मेहनत करते हैं तो आप खुश रहते हैं, और आप खुश रहते हैं ना तो आप दूसरों से अच्छे व्यवहार भी करते हैं गाइस। ये बहुत जरूरी है। आप दूसरों से कैसा व्यवहार करना दोस्तों, ये बहुत जरूरी है, ये भी काउंट होता है। लाइफ में अच्छा हो रहा है, बुरा हो रहा है, हमेशा अच्छे बने रहिए। एक बात और, एक बड़े भाई का सलाह मानना, कभी किसी का लाइफ में फाइनेंशियल लॉस मत करना, कभी किसी का लाइफ में फाइनेंशियल लॉस मत करना, कहीं मत करना।
बस खुश रहो यार, मेहनत कर रहे हो, खुश रह रहे हो, अपने पैसे पे पल रहे हो यार, अपना खा रहे हो, अपने पेरेंट्स की हेल्प ले रहे हो, बस सही है, ये तो लाइफ है। अप्स एंड डाउन्स तो आते रहते रहते हैं यार, लेकिन जरूरी क्या है कि हम जिंदा हैं, हेल्दी हैं और हम अपने अपने निर्णय पर चल रहे हैं दोस्तों। भाई जिद है तो जिद है, करना है गवर्नमेंट जॉब करना है। I am what I am, we are rock star यार, दुनिया में आए हैं तो डेंट देकर जाएंगे, ऐसे नहीं जाएंगे। सर लाइव है क्या क्लास? <coughs> चलो गाइस आगे बढ़ते हैं, आप शुरुआत करते हैं अपने सेशन की। हमारे पास आपके लिए आज कौन कौन सी इंफॉर्मेशन गाइस है, तो स्टार्ट करेंगे दोस्तों हमेशा की तरह आज अपॉइंटमेंट से, मतलब रिपोर्ट इंडिसेस हमारे पास नहीं है, तो हम शुरुआत कहाँ से करेंगे, from the section of the appointment, जहां पे पहली इंफॉर्मेशन गाइस हमारे पास क्या है देखिए, तो फ्रांस के राजदूत चेंज हो गए दोस्तों। पहले कौन थे आपको याद होगा, पहले थे बेटा इमैनुअल लेनिन, अब वो हट गए हैं दोस्तों। ठीक है देखिए, तो थियरी माथो, इनका नाम क्या है, इनका नाम है थियरी माथो। थियरी माथो ये बन गए फ्रांस के नए राजदूत भारत में, ठीक है। तो थियरी माथो ने भारत में नए फ्रांसीसी दूत के रूप में कार्यभार संभाल लिया है दोस्तों। हाँ, कुछ इसके पीछे लॉजिक नहीं है, कुछ इसके पीछे जो इसके पहले के राजदूत थे उनका टर्म पूरा हो चुका है, दैट्स वाई वो फ्रांस जा रहे हैं, ठीक है। तो Thierry Mathou take charge as the new French envoy in India दोस्तों। हाँ, पूरी इंफॉर्मेशन के लिए आगे बढ़ते हैं। देखिए नाम क्या है दोस्तों का, नाम है थियरी मैथो, ठीक। French ambassador designate to India, और ये इमैनुअल लैनियन को रिप्लेस करेंगे दोस्तों, देख लीजिएगा। हाँ, तो थियरी मैथो ये फ्रांस के नए राजदूत भारत में पॉइंट हुए हैं। क्यों पॉइंट हुए हैं? क्योंकि ये जो है इमैनुअल, इनका कार्यकाल पूरा हो चुका था समय, तो ये रिटायर हो चुके हैं, ये अपने देश जा रहे हैं, इनके पे ये आ रहे हैं दोस्तों, और कोई इसके पीछे लॉजिक नहीं है, ठीक है। क्योंकि एम्बेसडर जब चेंज होते हैं तो शायद दो देश के बीच में थोड़ी परेशानियां बढ़ती, तभी ऐसा होता है। तो ऐसा माहौल चल रहा है अभी ये कनाडा वाला, तो ऐसा कुछ भी नहीं है, इनका कार्यकाल पूरा हो चुका है दोस्तों। हाँ, बस यही मैं इसलिए बोला था। चलो भाई आगे बढ़ते हैं दोस्तों। तो हमारे पास रिसेंट अपॉइंटेड एम्बेसडर है, जैसे for example ambassador of India to Bolivia, इनका नाम क्या है, विश्व Vishwas Vidu Sakpal. Ambassador of India to Liechtenstein, ये है मृदुल कुमार दोस्तों। India next high commissioner to Guyana Amit S Telang. India ambassador to the Republic of Congo, ये है बेटा मदन लाल रायगीर रायगर। और India next high commissioner to Australia, ये है बेटा गोपाल बागले। सब कुछ हमने आपको पढ़ाया हुआ है, ठीक है। तो एक बार रिवाइज कर लो, देखो ध्यान से देख लो एक बार सारी इंफॉर्मेशन, हम आगे बढ़ रहे हैं। हाँ देखो, ठीक है, तो यहाँ पे हमने आपको ये इन्फॉर्मेशन पढ़ाई दोस्तों। आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे आज से नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन दोस्तों। बायोकॉन, आपने नाम सुना होगा। बायोकॉन दोस्तों हमारे देश की फार्मा कंपनी, ठीक। Biocon headquarter Delhi. Biocon appoint Peter, Peter Benz as the group CEO, ठीक। तो बायोकॉन इंडिया ने पीटर बेंस को अपना ग्रुप सीईओ अपॉइंट किया है। पीटर बेंस फॉरेन के हैं, बायोकॉन हमारी कंपनी दोस्तों, ठीक है। इस देखो पूरी इंफॉर्मेशन क्या है। तो पीटर बेंस दोस्तों ये पॉइंट हुए CEO of the board of the Biocon limited, हाँ, यानी बायोकॉन, बायोकॉन लिमिटेड के सीईओ बने दोस्तों। बायोकॉन बड़ी कंपनी, छोटी मोटी कंपनी नहीं है दोस्तों, हाँ, ये इंडियन कंपनी, फार्मा कंपनी है। तो पीटर बेंस ये पॉइंट हुए CEO of the Biocon India. खबर बड़ी इसलिए बिकॉज हम किसी फॉरेन को, फॉरेनर को अपॉइंट कर रहे हैं एज ए सीईओ। तो बायोकॉन इंडिया की हम बात कर रहे हैं, पीटर बेंस बने हैं नए सीईओ, ग्रुप सीईओ। तो एक पॉइंट हमारे पास ये है दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पे गाइस हम लोग बात कर रहे हैं सीईओ की, है ना, सीईओ गाइस कुछ पॉइंट हमारे पास है गाइस, जैसे किरण मानी, ठीक, ये पॉइंट ये पॉइंट हुए, हुए, हुए थे वाईकॉम्स डिजिटल बिजनेस के सीईओ। एलेक्स क्रिस ये पेपल होल्डिंग के सीईओ बने थे। फैज अहमद किदवाई ये नेशनल रेनफेड एरिया अथॉरिटी के सीईओ बने थे। लोकेश एम ये Noida industrial development authority Noida chief CEO बने दोस्तों, देख लीजिए। तो ये कुछ रीजन पॉइंट हमारे पास सीईओ के। रिसेंटली में कौन अपॉइंट हुआ हुए सीईओ के इस पोस्ट पर, एक पॉइंट हमारे पास ये दोस्तों, ठीक। आगे बढ़ते हैं भाई लोग और अब बात करते हैं अपने नेक्स्ट सेगमेंट की। यानी कि इस अपॉइंटमेंट में हमारे पास दो इन्फॉर्मेशन है, देख लीजिए आप लोग। तो पहली इंफॉर्मेशन क्या थी गाइस, पहली इंफॉर्मेशन हमने क्या बात किया, थियरे मैथो ये भारत में फ्रांस के नए राजदूत अपॉइंट हुए हैं, ठीक। ये रिप्लेस करेंगे इमैनुअल लेनियन को। और दूसरी इंफॉर्मेशन में क्या पढ़ाई कि बायोकॉन इंडिया ने मिस्टर पीटर बेंस को अपना नया सीईओ अपॉइंट किया है, ठीक। बायोकॉन इंडिया हमारी इंडियन कंपनी है दोस्तों, ठीक। तो दो पॉइंट हमने आपको पढ़ा दिया है, आगे बढ़ेंगे। अब बात करेंगे हम बैंकिंग फाइनेंस एंड इकोनॉमी की। तो यहां पर हमारे पास आपके लिए क्या पहली इंफॉर्मेशन दोस्तों, देखिए। तो पहली information reserve bank of India की साइड से। तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने केरला बेस्ड पूरन, पूरम फिनसर्व कंपनी का लाइसेंस कैंसिल कर दिया है दोस्तों। तो पूरम फिनसर्व ये एक non banking financial company, Puram Finserv ये एक नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी है। तो नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी भी हमारे देश में रिजर्व बैंक के अंडर में ही आते हैं, है ना। तो इसीलिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने इनका लाइसेंस कैंसिल कर दिया दोस्तों। हाँ देखिए क्या है पूरी इंफॉर्मेशन। तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने कैंसिल कर दिया है द सर्टिफिकेट ऑफ रजिस्ट्रेशन, मतलब वही licence of Puram Finserv private limited Thrissur Kerala दोस्तों। हाँ दो क्वेश्चन बनेंगे यहाँ पे। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने किस एनबीएफसी का लाइसेंस कैंसिल किया है? तो Puram Finserv. Reserve Bank of India ने पूरम फिनसर्व का लाइसेंस, लाइसेंस कैंसिल कर दिया है। ये बैंक कहाँ का था? थ्रिशूर केरला। तो हेडक्वार्टर थ्रिशूर केरला दोस्तों। हाँ, आगे बढ़ते हैं। अब देखिए next information. This move was executed by the Reserve Bank of India in accordance with the power vested in it under section 45 IA of the Reserve Bank of India Act 1934. दोस्तों इसका मतलब ये हो गया, क्वेश्चन क्या बनेगा कि भाई रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने पूरम फिनसर्व का लाइसेंस कैंसिल कर दिया, तो ये पावर किस एक्ट ने, किस सेक्शन ने दिया रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को? ठीक, तो अब कैसे पढ़ोगे बेटा? अब ऐसे पढ़ोगे क्या? Reserve Bank of India Act 1934, Reserve Bank of India 1934, section 45 IA clause 6, section 45 IA clause 6, section 45 IA clause 6 ने ये power Reserve Bank of India को दिया है कि वो किसी एनबीएफसी का लाइसेंस कैंसिल कर सकता है। ठीक है, ध्यान से रख लीजिए। तो Reserve Bank of India Act 1934 section 45 IA clause 6, इसने आरबीआई को पावर दिया कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया किसी भी एनबीएफसी का लाइसेंस कैंसिल कर सकता है। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। देखिए कुछ नहीं, तो यहाँ पे हमारी इंफॉर्मेशन खत्म हो जाती है। तो कैसे पढ़ना है बेटा हमें, देखिए तो क्या लिखा है कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने, आरबीआई ने पूरम फिनसर्व का लाइसेंस कैंसिल कर दिया बेटा। अब ये बैंक कहाँ का था? तो ये बैंक थ्रिशूर केरला का था दोस्तों। ये क्वेश्चन क्या बनेगा, वो कौन सा एक्ट है, वो कौन सेक्शन गाइस? तो आप कैसे बोलेंगे? आप बोलेंगे Reserve Bank of India Act 1934 section 45 IA clause 6। तो ये सेक्शन और ये एक्ट पावर देता है आरबीआई को कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया किसी एनबीएफसी का लाइसेंस कैंसिल कर सकता है। तो एक पॉइंट हमारे पास ये दोस्तों हो जाएगा। ठीक है, चलिए तो गाइस ये हमारी पहली इंफॉर्मेशन थी, इसे कंप्लीट करते हैं, आगे बढ़ते हैं about the Reserve Bank of India. Reserve Bank of India का एस्टेब्लिशमेंट ईयर 1 अप्रैल 1935 को हुआ था, लेकिन उसके एक साल पहले Reserve Bank of India Act 1934 आ गया था। ठीक है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का हेडक्वार्टर मुंबई में है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया में जो गवर्नर है उनका नाम क्या है? शक्तिकांत दास, और ये 25वें गवर्नर है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के। आरबीआई में 4 होते हैं डिप्टी गवर्नर, आपके सामने इनके नाम है। एक T Ravishankar, M Rajeshwar Rao, M D Patra and Swaminathan Janakiraman. दोस्तों ये सबसे नए हैं, स्वामीनाथन जानकी रमन, आपको हम बार बार ये पढ़ाते हुए हैं। ठीक है, तो पहली इंफॉर्मेशन कंप्लीट करते हैं, आगे बढ़ते हैं। अब दोस्तों बात करेंगे न्यूज नंबर 2 की। अब न्यूज नंबर 2 क्या कहते हैं यहाँ पे देखो लिखा है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, ठीक, State Bank of India introduces digital opening of NRE NRO account setup through YONO. Through YONO guys, हाँ योनो बेटा। दोस्तों योनो क्या है दोस्तों? तो YONO State Bank of India का एप्लीकेशन है। योनो गाइस, हाँ स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का एप्लीकेशन है योनो। दोस्तों इस क्वेश्चन, इस न्यूज का मतलब क्या है कि अगर आप एक एनआरआई हैं, एनआरआई नॉन रेसिडेंट इंडियन, मतलब गाइस फॉर एग्जांपल आप पहले भारतीय थे लेकिन फिर आपकी जॉब लग गई या फॉर एग्जांपल आप चले गए फॉरेन में, वहां पर कोई बिजनेस शुरू कर दिया और आप वहां पे सेटल हो गए और उस देश की नागरिकता आपने ले ली और यहाँ की छोड़ दी, ठीक है। अगर आप एनआरआई हैं, नॉन रेसिडेंट इंडियन, आप फॉरेन में रहते हैं दोस्तों, और अगर आप इंडिया में अपना अकाउंट खुलवाना चाहते हैं दोस्तों स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में, तो आप स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के योनो एप्लीकेशन से अपना एनआरई या एनआरओ अकाउंट खोल सकते हैं। फिर समझ लो गाइस मेरी बात, ठीक है, जो मैं बोल रहा हूँ फिर समझ लो कि दोस्तों आप एनआरआई हैं, हाँ आप एनआरआई हैं, आप इंडिया से बाहर जा चुके हैं, ठीक, लेकिन आप इंडिया में अपना अकाउंट खोलना चाहते हैं तो आप स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के योनो एप्लीकेशन से स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में अपना एनआरई या एनआरओ अकाउंट खोल सकते हैं। इसका मतलब मैं समझाऊंगा, ध्यान से पढ़ना, यहाँ पे आपको बैंकिंग टर्म्स के बारे में भी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी, ठीक है दोस्तों। देखिए तो क्या दोस्तों बोल रहे हैं यहाँ पे, देखिए तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने इंट्रोड्यूस कर दिया है a digital facility for non resident Indian. Digital मतलब आपको इंडिया नहीं आना है, आप घर बैठे बैठे अपने काम कर लो। Digital facility for the NRI to effortlessly open non resident external account, ठीक, and non resident ordinary account दोस्तों, ठीक, NRE NRO both saving and current account through State Bank of India mobile application YONO दोस्तों। तो जो मैंने आपसे बोला था वही चीज लिखी है यहाँ पे। अगर आप एनआरआई हैं और आपको इंडिया में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में अपना अकाउंट खोलना है, अब चाहे वो एनआरई हो चाहे एनआरओ हो, ठीक, तो आप ऑनलाइन बैठे बैठे अपने अपने देश में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में अपना अकाउंट खोल सकते हैं, अब चाहे वो सेविंग अकाउंट हो या करंट अकाउंट हो। तो ये बात यहां पर बोली जा रही है। ये इंफॉर्मेशन आपको तब तक क्लियर नहीं हो पाएगी जब तक आपको एनआरई और एनआरओ अकाउंट नहीं क्लियर होगा, ठीक है, बता देंगे आपको। तो योनो एप्लीकेशन से आप विदेशों में बैठे बैठे आप इंडिया में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में अकाउंट खोल सकते हैं गाइस। हाँ अच्छा दोस्तों आगे बढ़ते हैं। अब देखिए क्या बोला गया, NRO account is a bank account opened in India for an NRI to manage their income earn in the abroad India दोस्तों, इनकम अर्न इन इंडिया, ठीक। तो इसका मतलब क्या है दोस्तों, अच्छा आगे देख लेते हैं। NRE is the bank account open in India for an NRI to store their foreign earning दोस्तों, ठीक। इसका बेटा मतलब क्या हुआ सुनिए बहुत ध्यान से कहें साहब, तो मैं एक्सप्लेन कर दे रहा हूँ क्या इसका मतलब दोस्तों है। पहले क्या था एनआरओ, फिर क्या एनआरई, हाँ दो गाइस। सपोज गाइस की मान लो दोस्तों कि आ, ये है यूएसए दोस्तों, हाँ यूएसए गाइस, और दोस्तों आप जो हैं आप यूएसए में सेटल हो गए हैं दोस्तों, ठीक है। लेकिन गाइस ये है मान लो इंडिया बेटा, हाँ ये मान लो इंडिया है, ठीक है दोस्तों। और इंडिया में एक प्रॉपर्टी है गाइस, इंडिया में एक प्रॉपर्टी है जो आपकी ही है, जो आपकी है दोस्तों, ठीक है गाइस। और मान लो बेटा कि यहाँ पर इस प्रॉपर्टी में कई सारे फ्लैट थे, आपने उसे रेंट पर दिया हुआ है दोस्तों। आप इंडिया में रहते थे भाई पहले, तो आप इंडिया में रहते थे भाई लोग, और आपका इंडिया में आज भी अपनी प्रॉपर्टी है और ये बहुत बड़ी प्रॉपर्टी, यहाँ से रेंट आता है। अब चूंकि रेंट आपकी इनकम है, भले आप फॉरेन में हो दोस्तों, आपकी इनकम है, तो इसीलिए आप चाहते हो क्या कि हम स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में, हम स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में एक अकाउंट खोल लें, ताकि जो रेंट आ रहा है दोस्तों वो हम इसी अकाउंट में, ये जो हमारा ये अकाउंट है ना, इसी अकाउंट में दोस्तों हम सबमिट कर दें बेटा, हाँ सबमिट कर दें। तो अगर आप एनआरआई हो दोस्तों और आप इंडिया में जो अर्निंग हो रही है उसके लिए इंडिया में ही अकाउंट खोलना चाहते हैं, तो इसे बेटा हम क्या बोलते हैं, इसे हम बोलते हैं एनआरओ अकाउंट। देखो लिखा ना, a bank account open in India for an NRI to manage their income earn in India. अगर आप फॉरेन में भले हो और आपकी इनकम इंडिया में हो रही है, तो उस इनकम को रखने के लिए आपके अकाउंट होना चाहिए, तो उसे बेटा हम क्या बोलते हैं, एनआरओ बोलते हैं, ठीक है। अच्छा गाइस अब देखिए, अब दोस्तों क्या हुआ कि आपने अपना अकाउंट खुलवा लिया स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में, ठीक है गाइस, और ये बेटा से हम क्या बोलेंगे, इसे हम बोलेंगे एनआरओ अकाउंट बोलेंगे बेटा, ठीक है गाइस। अच्छा, यानी आपकी इनकम इसमें आ रही है दोस्तों। सपोज करो आप यूएसए में हो दोस्तों, और यहाँ पे भी आपका दोस्तों फॉर एग्जांपल कोई मान लीजिए कोई बिजनेस है या जॉब है, और यहाँ से भी पैसा आप कमाते हो। अब दोस्तों सोच रहा आप यार यूएसए में हम चलो फिर से एक बैंक में अपना अकाउंट खोलें और यहाँ का पैसा यहाँ डालें, आप सोचो कि बड़ा हौच-पौच हो गया। हम एक काम करते हैं, हम इंडिया में ही अकाउंट खोलते हैं, मतलब जो हमारी फॉरेन की अर्निंग आ रही है वो भी यहीं पर आए दोस्तों। आप सोच रहे हो कि यार हम क्यों दो बैंक अकाउंट खोलें, हम एक ही में खोलते हैं। तो अगर आप अपनी फॉरेन अर्निंग इंडिया में किसी अकाउंट में दोस्तों रखते हो बेटा, तो उसे हम क्या बोलते हैं बेटा, उसे हम बोलते हैं एनआरई अकाउंट। आप चाहो तो यहां पर देख लो डेफिनेशन क्या लिखा है, देख लीजिए। An NRE account is a bank account opened in India for NRI to store their foreign earning दोस्तों, यानी आप फॉरेन में हो, उस देश से अर्निंग आपकी आ रही है, लेकिन उसे आप इंडिया में बनाते हो तो एनआरओ अकाउंट दोस्तों, एनआरई अकाउंट दोस्तों, ठीक। तो एनआरओ अकाउंट क्या होता है, एनआरई क्या होता है, आपको मैंने समझा दिया, एक बार देख लीजिए। तो मेरे ख्याल से यहाँ पे इंफॉर्मेशन आपको पूरी क्लियर हो जाएगी हम क्या बात कर रहे हैं दोस्तों। तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने अपने एनआरआई कस्टमर को फैसिलिटीज दी है कि आप अपने देश बैठे बैठे हमारे यूनो एप्लीकेशन से इंडिया में एनआरई एनआर अकाउंट खोल सकते हैं। बस यही पॉइंट है। इज दैट क्लियर दोस्तों?
ठीक है, तो यहाँ पे हमने एक इंफॉर्मेशन आपको पढ़ाई सिंपल सी भाषा में, आई होप कि आपको क्लियर हो गई होगी। अगर अच्छा लगा हो तो एक बार आंखों में दिल बनना चाहिए, है ना। चलो, State Bank of India, State Bank of India का एस्टेब्लिशमेंट ईयर 1 जुलाई 1955, हेडक्वार्टर दोस्तों मुंबई में है, दिनेश कुमार खारा चेयरमैन, और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में 4 एमडी हैं दोस्तों। कौन कौन? सी एस शेट्टी, अश्विनी कुमार तिवारी, आलोक कुमार चौधरी और विनय टोन्स। ये नए अपॉइंट हुए हैं दोस्तों, विनय टोन्स, विनय टोन्स ये नए अपॉइंटेड एमडी हैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में। Very good, thank you so much, thank you so much. ठीक, तो विनय टोन्स नए एमडी हैं, ये भी याद रखिएगा दोस्तों। आगे बढ़ेंगे और अब बात करेंगे आपसे नेक्स्ट इंफॉर्मेशन की। दोस्तों बीसीसीआई ने कुछ इंफॉर्मेशन दी है, announces State Bank of India Life Insurance Company official partner for BCCI domestic and international season. दोस्तों यहां पर देखो डोमेस्टिक की बात हुई है, यहां पर इंटरनेशनल बात हुई है, लेकिन यहां वर्ल्ड कप की बात नहीं हुई है। ठीक है, तो State Bank of India Life Insurance एक कंपनी है दोस्तों। तो ये क्या बन गई बेटा, ये ऑफिशियल पार्टनर बन गई इसकी बीसीसीआई की for the domestic and the international season. यानी गाइस जो भारत का डोमेस्टिक सीजन आने वाला है, मतलब जो हमारे देश में मैचेस होने वाले हैं, और उसके बाद जो भारत का विदेशी दौरा बेटा होगा, मतलब जो फॉरेन में जाएंगे, तो उसके लिए टाइटल स्पॉन्सर, सॉरी स्पॉन्सर बन गया State Bank of India Life. ठीक गाइस, ये वर्ल्ड बैंक के लिए नहीं, सॉरी वर्ल्ड बैंक कह रहा हूँ, वर्ल्ड कप के लिए नहीं बने। तो भारत के जो मैचेस होने वाले हैं, चाहे भारत में चाहे भारत से बाहर, तो उसकी बात हम कर रहे हैं गाइस, तो उनके लिए ऑफिशियल पार्टनर बने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। ठीक, पूरी इंफॉर्मेशन यहाँ पे देखिए देखो, तो Board of Control for Cricket in India BCCI announce a 3 year partnership, ठीक, with State Bank of India Life Insurance, with State Bank of India Life Insurance. ठीक, अच्छा आप देखो दोस्तों, the partnership will cover domestic and international cricket matches from 23 to 26 दोस्तों। यानी कि इंडियन मैच जब भी होंगे, चाहे भारत में हो चाहे भारत से बाहर हो, तो ये दोस्तों क्या है, ये ऑफिशियल पार्टनर है स्टेट बैंक बीसीसीआई के। इसका मतलब है क्या होता है, इसका मतलब है ये होता है कि आप इनका एडवर्टीजमेंट देखेंगे हर जगह। अब चाहे वो ड्यूरिंग मैच की बात हम करें दोस्तों, आपने देखा होगा दोस्तों कि जब भी मैचेस होते हैं तो जो बाउंड्री होती है, बाउंड्री, तो बाउंड्री अभी स्क्रीन वाली होती है, वहां पे ऐड चलते रहते हैं। और जब आप लोग वैसे भी दोस्तों क्या होगा, जब आपके साथ ऐड आएगा तो वहां पे State Bank of India Life का नाम आप सुनेंगे। तो ये बेसिकली एडवर्टीजमेंट के लिए होता है, फॉर द मार्केटिंग पर्पस, है ना। ठीक है, तो State Bank of India Life Insurance और बीसीसीआई, इनके बीच में 3 साल का एग्रीमेंट हुआ दोस्तों। यानी 3 साल तक ये ये टाइटल, ये ये स्पॉन्सर बने रहेंगे, पार्टनर बनेंगे दोस्तों बीसीसीआई के। लेकिन वर्ल्ड बैंक के लिए, वर्ल्ड कप के लिए नहीं है दोस्तों ये, हाँ ये याद रखिएगा। तो एक पॉइंट हमने एक्सप्लेन कर दिया आपको, ठीक है। आगे बढ़ते हैं भाई लोग और अब बात करेंगे आपसे, हाँ द दोस्तों आपको शायद पता होगा आज से मैच है, आज से ही है ना इंडिया ऑस्ट्रेलिया का।
ठीक है, the partnership will begin with the 3 matches ODI series against Australia starting 22 September दोस्तों। ठीक, आप लोग मैच मत देखिएगा, आप लोग अभी पढ़ाई करिएगा, एग्जाम है आपके साथ कल परसों में। ठीक है, तो एक इंफॉर्मेशन ये दी हमने आपको कि भाई आज से ही इनका कार्यक्रम शुरू हो जाएगा। ठीक है, चलिए ऐसे आगे बढ़ते हैं। State Bank of India life insurance, establishment year March 21, headquarter Mumbai है and Mahesh Kumar Sharma is the MD and CEO of State Bank of India life insurance. Mahesh Kumar Sharma ही एमडी सीईओ है समय। ठीक है, चलिए गाइस आगे बढ़ेंगे दोस्तों। अब बात करेंगे हम नेक्स्ट इंफॉर्मेशन की। नेक्स्ट इंफॉर्मेशन क्या है? About the AU small finance bank. दोस्तों एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक हमारे देश का सबसे बड़ा स्मॉल फाइनेंस बैंक है, हेडक्वार्टर जयपुर में है इसका। तो AU small finance bank launches Swadesh banking for rural outreach. Swadesh banking for rural outreach guys, इसका मतलब बेटा तो एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक ने हमारे देश में स्वदेश बैंकिंग शुरू की है और बेसिकली ये बैंकिंग है फॉर द ग्रामीण एरियाज। ठीक, तो स्वदेश बैंकिंग की हम बात कर रहे हैं, launch by the AU small finance bank. ठीक है, देखो क्या पूरी इंफॉर्मेशन। तो एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक ने लॉन्च किया है Swadesh banking with the aim of the bolstering rural banking in India दोस्तों। हाँ, यानी गाइस ग्रामीण बैंकिंग को बढ़ावा देने के लिए स्वदेश बैंकिंग ये इस नाम से एक इनिशिएटिव लॉन्च किया है एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक। यानी इनका मेन फोकस कहाँ पे बेटा? ग्रामीण भारत पे। तो एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक ने भारत में ग्रामीण बैंकिंग को बढ़ावा देने के लिए स्वदेश बैंकिंग लॉन्च की है। ठीक, इसका बेटा मतलब क्या हुआ देखिए, the programme offers comprehensive financial solution to farmers, the self employed and micro enterprises दोस्तों। तो स्वदेश प्रोग्राम का मतलब ही है गांव गांव जाना और वहां पर दोस्तों क्या दिक्कतें आ रही हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल भाई गांव में बिजनेसमैन होते हैं, माइक्रो एंटरप्राइजेस दोस्तों, या गांव में कोई सेल्फ एम्प्लॉयड पर्सन है या फार्मर्स हैं, इनको क्या दिक्कत आ रही है और किस तरह से बैंक इनकी हेल्प कर सकता है लोन वोन देकर, ये सब कार्यक्रम इसमें है। ठीक, लेकिन ग्रामीण एरियाज में केवल। अच्छा, अब गाइस ध्यान सुनना, यहाँ पे यहाँ पे फिर से कुछ कॉन्सेप्ट हम करें क्लियर। जैसे AU Small Finance Bank has already achieved 94% of the priority sector lending. ठीक, अच्छा, 62% of loan up to rupees 25 lakh and 31% of the touch point in unbanked rural areas. देखिए दोस्तों ध्यान से, हाँ, इसका मतलब क्या है, इस लाइन का बेटा मतलब क्या है, देखिए मैं फिर से बोल रहा हूं, ध्यान से आपको पढ़ना पड़ेगा। हम पहले आते हैं इस लास्ट पॉइंट पर, क्या लिखा हुआ है, 31% of touch point in the unbanked rural areas guys. इसका बेटा मतलब क्या होता है, देखिए दोस्तों, नियम ये बोला गया है दोस्तों कि अगर आप स्मॉल फाइनेंस बैंक हैं, हाँ, तो आपको अपनी 25% जो ब्रांच है दोस्तों, ठीक है, वो आपको अनबैंक, अनबैंक ठीक, अनबैंक रूरल एरियाज में खोलनी पड़ेगी। और इसके लिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने आपको तीन साल का टाइम दिया होता है, ठीक है, थ्री ईयर का टाइम दिया होता है स्टेट बैंक ऑफ, ये रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। तो यहां क्या बोला गया है कि इस टारगेट को अभी तक एयू ने इकतीस परसेंट पूरा कर लिया, ठीक है, इकतीस परसेंट पूरा कर लिया है दोस्तों। हाँ, thirty one percent of touch point in unbanked rural area, पहला पॉइंट दोस्तों। यहाँ का लिखा है sixty two percent of the loan up to rupees twenty five lakh. ये बात हो रही है इस फाइनेंशियल ईयर की, सुनना बहुत ध्यान से। हाँ, जिन बच्चों ने मुझसे स्मॉल फाइनेंस बैंक पढ़ा है थ्योरी में, उनको ये बात पहले क्लियर हो जाएगी, और जो बच्चे नहीं पढ़े हैं तो शायद उनको दिक्कत हो। ठीक है गाइस, देखिए क्या बोला गया, दूसरा पॉइंट 25 परसेंट वाला गाइस। हाँ देखो दोस्तों, तो स्मॉल फाइनेंस बैंक दोस्तों वैसे होते हैं प्राइवेट बैंक, तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को पता है दोस्तों क्या कि अगर हम स्मॉल फाइनेंस बैंक के लिए नियम नहीं बनाएंगे तो स्मॉल फाइनेंस बैंक बड़े बड़े बिजनेसमैन को लोन बांट के अपना प्रॉफिट कमा लेंगे। तो स्मॉल फाइनेंस बैंक को बनाने के पीछे ऑब्जेक्टिव क्या है कि हमारे देश में कई लोग को लोन मिले और छोटे लोन मिले, छोटे छोटे लोन मिले, ठीक है। इस तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने इसके लिए क्या बोला इनको, इनको बोला देखो कि तुम्हारे पास जो भी कैपिटल है, जो भी कैपिटल लोन देने वाला पैसा है, तुम उसको दो पार्ट में डिवाइड कर दो। फॉर एग्जाम्पल, अगर तुम्हारे पास हंड्रेड करोड़ रुपीज है तो तुम इसको दो पार्ट में डिवाइड करो। एक पार्ट तुम्हारा जैसे मन तुम वैसे लोन बांटो, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन एक पार्ट दोस्तों तुम्हें अपना पचास परसेंट कैपिटल इस तरह बांटना पड़ेगा कि तुम किसी व्यक्ति को किसी व्यक्ति को पच्चीस लाख से ऊपर लोन नहीं दे सकते हो। ये नियम बेटा बनाया गया कि तुम किसी व्यक्ति को पच्चीस लाख से ऊपर लोन दे ही नहीं सकते हो। इससे बेटा फायदा क्या है दोस्तों, अगर मान लीजिए पचास करोड़ रुपए है तो कई लोग को लोन मिल जाएगा। तो यही बोला गया बेटा क्या क्या देखो कि 62% of the loan up to rupees twenty five lakh, ये बता रहे हैं क्या कि मतलब ये मतलब फॉर एग्जांपल दोस्तों अगर इसको मान लीजिए हम हंड्रेड परसेंट मान लें इसको, ये पैसे को, हाँ, तो मतलब बासठ परसेंट हमने टारगेट अपना पूरा कर लिया है, ये बात दोस्तों हो रही है। तो पचास परसेंट जो कैपिटल होती है स्मॉल फाइनेंस बैंक की, उसे हम इस तरह लोन बांटते हैं कि एक व्यक्ति को पच्चीस लाख से ऊपर लोन ना मिले, ताकि कई लोग को मिले। तो इसका भी 62 परसेंट टारगेट अचीव हो गया इस साल का, ये बता रहे हैं आपको दोस्तों। क्लियर? अब देखिए ऊपर देखिए क्या लिखा है, तो देखो दोस्तों एक पॉइंट और देख लो। तो जो हमारा स्मॉल फाइनेंस बैंक होता है बेटा, ठीक है, इनको दोस्तों एक नियम है, आप एक साल में जितना लोन बांटेंगे, जितना लोन आप बांटेंगे, ठीक, उसका 75 परसेंट आपको लोन बांटना पड़ेगा प्रायोरिटी सेक्टर में दोस्तों। इसका बेटा मतलब क्या होता है, जैसे एजुकेशन हो गया, हाउसिंग हो गई, एग्रीकल्चर हो गया, एमएसएमई हो गया दोस्तों, ठीक है, रिन्यूएबल एनर्जी हो गया दोस्तों, सोशल इंफ्रा हो गया, कई सारे सेक्टर जिन्हें हम क्या बोलते हैं, प्रायोरिटी सेक्टर दोस्तों। तो स्मॉल फाइनेंस बैंक को एक साल में जितना पैसा वो लोन बांटते हैं उसका 75% बांटना होता है प्रायोरिटी सेक्टर्स में। ये नियम इनके लिए बनाया गया दोस्तों। तो इस नियम की बात करें तो क्या बोला गया, AU Small Finance Bank has already achieve 94% priority sector. यानी गाइस अगर मान लीजिए इस, इस AU Small Finance Bank 1 CR loan बांटने वाला एक साल में, तो उसका मतलब 75% आपको प्रायोरिटी से बांटना पड़ेगा। तो अगर इस 75% को हम 100% माने तो इसका 94% अचीव हो चुका है, ये बात बोली जा रही है। तुम लोगों को ये बात समझ आ रही नहीं आ रही है, बताओ जरा मुझे। तो यहाँ पे इस साल का डेटा आपको दे रहे हैं एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक का, कि मतलब ये ऑलरेडी अच्छा काम कर रहे हैं। ऑलरेडी इन्होंने अपना प्रायोरिटी सेक्टर टारगेट का 94% अचीव कर लिया है, इन्होंने अपने 25% लोन अमाउंट का 62% अचीव कर लिया है, और ऐसे गांव जहां पे मतलब कोई बैंक ही नहीं है वहां पर 31% इन्होंने टारगेट अपना अचीव कर लिया है। तो ये इनके टारगेट की बात हो रही है दोस्तों। हाँ, ये इनके टारगेट बात हो रही है कि जो इनको मिलते हैं टारगेट ये कितना अचीव कर पा रहे हैं, इसकी बात हो रही है गाइस, ठीक है। तो ये आपके सामने एक पॉइंट था जो हमने एक्सप्लेन किया दोस्तों। आगे बढ़ते हैं। तो about the AU Small Finance Bank, headquarter Jaipur, ठीक, और बदलाव हमसे है इज द टैगलाइन, बदलाव हमसे है इज द टैगलाइन, ठीक है। आगे बढ़ते हैं भाई लोग। तो recently launch scheme features by bank and the financial companies guys, for example तो इनकम लाभ, ठीक, launch by the Bharti AXA Life Insurance, Seva plan launch by the Max Life, IB Saathi launch by the Indian Bank, Lens launch by the MobiKwik and Maxima saving and current account launch by the Ujjivan Small Finance Bank. हमने कल ही आपको ये पढ़ाया था, ठीक गाइस। आगे बढ़ते हैं, देखिए दोस्तों आगे बढ़ेंगे, अब बात करेंगे SIDBI, Small Industries Development Bank of India. हाँ सिडबी, तो SIDBI to raise rupees ten thousand crore rupees from right issue next fiscal दोस्तों। हाँ, अगले फाइनेंशियल ईयर की बात, नेक्स्ट फिस्कल का मतलब अगले फाइनेंशियल बात हो रही है। राइट इशू का बेटा मतलब क्या होता है, देखिए तो राइट इशू दोस्तों ये हमारे कैपिटल मार्केट का एक काफी इंपॉर्टेंट टर्म है राइट इशू, और एग्जाम में दोस्तों बहुत सारा पॉइंट इसमें आता है, ठीक है गाइस। तो बेटा राइट इशू का मतलब क्या होता है दोस्तों? राइट इशू का मतलब होता है दोस्तों, एक कंपनी है गाइस, एक कंपनी है, एक कंपनी है जो दोस्तों अपने शेयर बेच रही है, अपने शेयर सेल कर रही है। हाँ, एक कंपनी है जो अपने शेयर सेल कर रही है बेटा, लेकिन दोस्तों ये जो अपने शेयर है ये किसको बेच रही है बेटा? ये अपने शेयर बेच रही है दोस्तों किसको? जो पहले से ही एग्जिस्टिंग दोस्तों, जो पहले से ही शेयर होल्डर कंपनी में है, एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर जो पहले से बेटा क्या है, एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर है, मतलब गाइस ये पब्लिक को नहीं बेच रही है, ये पब्लिक को बेटा अपना शेयर नहीं बेच रही है बाहर मार्केट में, ये जो पहले से ही शेयर होल्डर्स हैं उनको अपना शेयर बेच रही है। इसे बेटा हम क्या बोलते हैं, राइट इश्यू बोलते हैं। जैसे गाइस फॉर एग्जांपल मान लीजिए मेरी कंपनी है, मैं कंपनी का ऑनर हूं और आप लोग मेरे शेयर होल्डर हो दोस्तों, आप लोग मेरे शेयर होल्डर हो गाइस। आप में से किसी का वन परसेंट, किसी का टू परसेंट, किसी का थ्री परसेंट मेरे कंपनी में शेयर है। मेरे पास कंपनी का साठ परसेंट शेयर है और आप लोग के पास कंपनी का ट्वेंटी परसेंट शेयर है। मैंने आपसे मीटिंग की दोस्तों, मैंने आपसे बोला कि यार एक काम करते हैं, अभी ट्वेंटी परसेंट पैसा हमारे पास से उठाने के लिए शेयर बेचकर, तो मैंने आपसे बोला कि ट्वेंटी परसेंट शेयर मैं मार्केट में बेचूंगा पब्लिक को। तो भाई आप क्या बोलोगे? आप बोलोगे सर एक बात बताइए, हमने आपका साथ स्टार्टिंग से दिया है, हमारी कंपनी में इतने शेयर हैं, अगर आप किसी बाहरी को शेयर बेचोगे तो जो बाहरी व्यक्ति आएंगे अब वो कैसे हो, हमसे बने ना बने उनसे, हाँ भाई वो कंपनी में इंटरफेयर करेंगे। तो भाई एक काम करो, आप, आपको चाहिए पैसे, एक काम करो आप हमको शेयर बेच दो जो हम पहले से ही हैं, हम पैसे आपको दे देंगे दोस्तों। तो इससे कंपनी का फायदा हो जाता है, कोई नई बं-, नया बंदा कंपनी में नहीं आता है, है ना। तो जब कोई कंपनी अपना शेयर बेच रही है अपने पहले से ही एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स को, पब्लिक को नहीं, तो इसे हम क्या बोलते हैं, इसे हम बोलते हैं राइट इशू गाइस, ठीक है, ठीक है गाइस। तो राइट इशू का मतलब क्लियर हुआ। तो SIDBI to raise rupees ten thousand crore, यानी गाइस सिडबी अगले फाइनेंशियल ईयर में राइट इशू करने वाली है और यहां से वो दस हजार करोड़ रुपए उठाएगी दोस्तों। सिडबी में कौन कौन शेयर होल्डर बेटा है? तो सिडबी में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया भी शेयर होल्डर है, एल आई सी भी है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया भी है, नाबार्ड भी है और भी लोग, बहुत लोग हैं, समझ रहे हो। तो सिडबी इन लोग को अपना और शेयर बेचेगी और इनसे दस हजार करोड़ रुपए फंड उठाएगी दोस्तों। हाँ, लेकिन ये अगले फाइनेंशियल ईयर में होगा दोस्तों। चलो पूरी इंफॉर्मेशन क्या है वो देखिए दोस्तों, ठीक। तो SIDBI has plan to raise rupees ten thousand crore rupees from the right issue next fiscal year to expand its capital base दोस्तों। यानी सिडबी को अपना कैपिटल बेस बढ़ाना है, तो सिडबी अपना शेयर बेचने वाली है अगले साल, लेकिन अपने ही अपने ही एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स को, ये है राइट इशू है ना, और इससे सिडबी का अपना कैपिटल बेस बढ़ेगा गाइस। हाँ चलो आगे बढ़ते हैं। अब देखिए अब क्या बोला गया, आगे बोला गया SIDBI plan to conduct the right issue in two tranches, मतलब दो किश्त में, five thousand crore rupees and five thousand each next fiscal दोस्तों। इसका बेटा मतलब क्या हुआ, प्रत्येक अगले वित्तीय वर्ष में दोस्तों पांच हजार करोड़ रुपए की दो किश्तों में राइट इश्यू आयोजित करने की योजना बना रहा है दोस्तों। हाँ, इसका मतलब भाई tranche of the five thousand crore rupees each next fiscal year, यानी गाइस अगले साल पांच हजार करोड़ रुपए फिर अगले साल पांच हजार करोड़ रुपए। ये पॉइंट इसका है दोस्तों, हाँ ध्यान देना। तो इन्हें टेन थाउजेंड करोड़ रुपीस चाहिए दो सालों में, इतना समझ लो पहले आप। दो साल में क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि लिखा है ईच नेक्स्ट फिस्कल। दो किस्त का मतलब क्या हुआ, पिछले साल five thousand, next year five thousand crore rupees, ठीक है। तो एक पॉइंट आपको हमने ये इंफॉर्मेशन दे दी है, याद कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं भाई लोग। देखो अब क्या लिखा है, SIDBI expect to increase its asset to five lakh crore rupees by March 24 from about four lakh crore rupees in March 23 दोस्तों। हाँ, अब यहाँ क्या बेटा बोला गया, यहाँ बोला गया कि सिडबी जो है इसके पास जो असेट्स हैं, असेट का मतलब बेटा क्या होता है, इसका बेटा मतलब होता है कि सिडबी ने अपने, इनके पास कैपिटल बेस कितना है, इनके पास इंडिया में कहाँ कहाँ प्रॉपर्टीज है, किन किन जगह पे बेटा स्टेट से टाई अप्स इनके हैं, वो सब है इनका। तो सिडबी का जो असेट है इसमें भारत में वो चार लाख करोड़ रुपए। तो सिडबी इसको मार्च 24 तक फाइव लाख करोड़ रुपीस करना चाहती है। एक इंफॉर्मेशन ये भी देख लीजिए, ठीक। तो four lakh crore rupees in March 23 से बढ़ाकर five lakh crore rupees in March 24 दोस्तों। एक पॉइंट और भी है, the central government owns 20.8% of SIDBI दोस्तों, यानी सिडबी में सेंट्रल गवर्नमेंट का 20.8% शेयर, ठीक है। और देख लीजिए, State Bank of India hold 15.65% share and LIC hold 13.33% share. ये लोग मेजर शेयर होल्डर है बेटा एलआईसी इसमें सिडबी में। तो सिडबी के तीन बड़े major share holder, government of India 20% करीब, State Bank of India 15% करीब, एलआईसी 13%। तो ये लोग सिडबी में मेजर शेयर होल्डर्स हैं। नाबार्ड भी है इसमें शेयर होल्डर, और भी बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशन है, बीएचईएल भी है, सब बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशन है इसमें, लेकिन मेजर शेयर होल्डर तीन है, सरकार, government of India, State Bank of India and LIC. तो ये आपको अलग से इंफॉर्मेशन दे रहे हैं। तो पूरी इंफॉर्मेशन एक बार कंपाइल करते हैं, याद करते हैं क्या इंफॉर्मेशन थी। तो सिडबी ने इंफॉर्मेशन दी दोस्तों कि अगले फाइनेंशियल ईयर तक वो अपने, वो अपना राइट इशू करेगी और टेन थाउजेंड करोड़ रुपीस उठाएगी मार्केट से। अब राइट इशू में कितना शेयर बेचेगी वो नहीं पता हमको, वो इंफॉर्मेशन नहीं है, लेकिन शेयर अपना बेचेगी किसे, अपने ही एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स को, क्योंकि राइट इशू की डेफिनेशन नहीं होती है। और टेन थाउजेंड करोड़ रुपीस ये उठाएगी मार्केट से। लेकिन दोस्तों क्या बोला गया, एक साथ नहीं, दो ट्रांच में, दो ट्रांच दो किश्त में, फाइव थाउजेंड एंड फाइव थाउजेंड दोस्तों। फिर क्या बोला गया कि सिडबी का इस समय इंडिया में जो असेट वैल्यू है वो चार लाख करोड़ रुपए। तो सिडबी चाहती है कि मतलब इकतीस मार्च चौबीस तक ये पांच लाख करोड़ रुपए हो जाए, ठीक है। फिर क्या बोला गया कि भारत गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का सिडबी में twenty point eight percent share है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का fifteen point six five percent share है और एलआईसी का thirteen point three seven share है। तो यहाँ पे ये इंफॉर्मेशन कंप्लीट दोस्तों हो जाएगी, ठीक है।
चलिए गाइस आगे बढ़ेंगे। हाँ दोस्तों आगे बढ़ेंगे अबाउट सिडबी। तो सिडबी का एस्टेब्लिशमेंट ईयर 1990, हेडक्वार्टर लखनऊ और S Raman is the chairman and MD दोस्तों। ठीक है, आगे बढ़ते हैं भाई लोग। चलिए, तो हमने बैंकिंग फाइनेंशियल न्यूज आपको ठीक से पढ़ा दी है। एक काम करते हैं, एक बार पूरा रिवाइज कर लेते हैं बैंकिंग फाइनेंस हमने क्या पढ़ा दोस्तों। ठीक है, तो पहली information, Reserve Bank of India ने पूरम फिनसर्व, ये एक एनबीएफसी है, इसका लाइसेंस कैंसिल कर दिया है। पूरम फिनसर्व दोस्तों इसका कहां पर हेडक्वार्टर है? त्रिशूर केरला में। और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को किस एक्ट ने पावर दिया? तो आरबीआई एक्ट 1934 सेक्शन 45 आई क्लॉज 6, जिसने आरबीआई को पावर दिया है। आप देख लेंगे गाइस। तो Puram finance Finserv company Thrissur Kerala, और फिर section 45 I A clause 6 of Reserve Bank of India act 1934, ये हमारी पहली इंफॉर्मेशन थी। दूसरी information, State Bank of India ने क्या बोला है कि अगर आप एनआरआई हैं, आप फॉरेन बैठे बैठे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की योनो एप्लीकेशन से भारत में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में एनआरई और एनआरओ अकाउंट खोल सकते हैं। ठीक, यही बस इंफॉर्मेशन थी जो हमने दिया बेटा आपको। ठीक है, आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट इंफॉर्मेशन। तो बीसीसीआई ने इंफॉर्मेशन दिया कि State Bank of India life insurance ये ऑफिशियल पार्टनर बन गया है किसका? बीसीसीआई का बेटा, for the domestic and the international season. ठीक है, आगे बढ़े और देख लीजिए फिर इंफॉर्मेशन क्या थी हमारी। एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक, इसने स्वदेश बैंकिंग शुरू की है। इसका ऑब्जेक्टिव है कि मतलब ग्रामीण एरियाज में जो वहाँ के एंटरप्रेन्योर्स हैं, जो वहाँ के फार्मर्स हैं, एमएसएमई वाले हैं, तो उनको हेल्प करना दोस्तों। ठीक, ये पॉइंट था हमारा। फिर हमने क्या पढ़ा दिया आपको, वही सेम पॉइंट जो है कि सिडबी ने कहा है कि वो दस हजार करोड़ रुपए रेस करेंगे अगले साल, अगले फाइनेंशियल ईयर में थ्रू द राइट इशू। अब राइट इशू का मतलब क्या होता है कि अपने जो एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स हैं उनको ही शेयर बेचना, पब्लिक को नहीं। ठीक है, अपना कैपिटल बेस चार लाख सीआर से फाइव लाख सीआर करना है इकतीस मार्च चौबीस तक। और क्या बोला गया दोस्तों कि सिडबी में दोस्तों गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का शेयर 20.8%, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का 15.65% शेयर, एनएलआईसी का 13.3% शेयर। तो ये सब पॉइंट आप देख लीजिए। ठीक है, आगे बढ़ेंगे और अब बात करेंगे आपसे नेशनल अफेयर्स की, आपके सामने इंफॉर्मेशन दोस्तों। National Medical Commission, National Medical Commission achieve prestigious WFME recognition status for 10 year दोस्तों। ठीक, तो नेशनल मेडिकल कमीशन दोस्तों, हाँ गाइस, तो नेशनल मेडिकल कमीशन ये हमारे देश में मतलब फॉर एग्जांपल दोस्तों ऐसे होता नहीं है हमारे देश में, जैसे बैंक है दोस्तों, तो बैंकों का अपना ग्रुप क्या है, इंडियन बैंक एसोसिएशन, जो बैंकिंग सेक्टर के लिए डिसीजन लेते हैं। अब चाहे वो गवर्नमेंट बैंक हो चाहे प्राइवेट बैंक हो, बैंकिंग इंडस्ट्री में कैसे काम होगा ये तय कौन करता है, मतलब रिजर्व बैंक तो है, उसके अलावा दोस्तों कौन है? उसके अलावा इंडियन बैंक एसोसिएशन है गाइस। सेम ऐसे ही दोस्तों नेशनल मेडिकल कमीशन। तो बेटा ये हमारे देश में मेडिकल, अ, की फील्ड में कैसे काम होना चाहिए, कैसे हॉस्पिटल बनने चाहिए, कौन कौन से इक्विपमेंट यूज होने चाहिए, कौन से मेडिसिन होने चाहिए, आपने किस कंट्री से पढ़ा के भारत में आए हो, आपका लाइसेंस वैलिड है कि नहीं है, आपको लाइसेंस देना, लाइसेंस कैंसिल करना, ये सब काम इनका है दोस्तों। तो नेशनल मेडिकल कमीशन मतलब होलसेल बॉडी है हमारे देश में। हाँ, तो नेशनल मेडिकल कमीशन को मिला है W F M E recognition status for 10 year दोस्तों। इसका बेटा मतलब क्या हुआ, देखिए ध्यान से देखो, नेशनल मेडिकल कमीशन ठीक of India has achieved the prestigious World Federation for Medical Education WFME recognition status for a period of 10 years दोस्तों। तो इनको 10 साल के लिए दर्जा मिला बेटा, ये क्या मिला है? World Federation for Medical Education, World Federation for Medical Education recognition दोस्तों। इसका बेटा मतलब क्या हुआ, देखो 10 साल के लिए मिला इसका मतलब। तो WFME recognition is a global benchmark of quality in medical education दोस्तों। इसका मतलब है, इसका मतलब ये बात हो रही है कि भारत में जो मेडिकल एजुकेशन है उसमें अंदर एक क्वालिटी है दोस्तों। तो मतलब 10 साल तक तो ये हमें इसमें मिला हुआ है, ठीक। तो WFME बेटा ये क्या है, इसका मतलब होता है कि भारत में जो एजुकेशन मेडिकल का है वो अच्छे तरीके से पढ़ाया जा रहा है, ठीक। तो it signify that the NMC मतलब National Medical Commission accreditation process and standard are in line with the international best practice. इसका मतलब बेटा, इसका मतलब कि ये दर्शाता है कि भारत का जो नेशनल मेडिकल कमीशन है वो ठीक से काम कर रहा है, तो वो वैसी प्रैक्टिसेस बेटा अडॉप्ट कर रहा है जो इंटरनेशनल लेवल की होती है। तो ये बात बोली जा रही है। तो बस सिंपल सी बात है गाइस। तो कैसे पढ़ना है बेटा, नेशनल मेडिकल कमीशन को 10 साल के लिए WFME रिकॉग्निशन मिला हुआ है दोस्तों। तो WFME का मतलब बेटा क्या हुआ, full form World Federation for Medical Education recognition दोस्तों, World Federation for Medical Education recognition guys. इसका मतलब कि भारत में जो मेडिकल की पढ़ाई है वो इंटरनेशनल लेवल की होती है, बस यही पढ़ना है, कुछ है नहीं इसमें दोस्तों। WFME World Federation for Medical Education, तो ये पहचान मिली है हमारे नेशनल मेडिकल कमीशन को। इसका मतलब भारत में मेडिकल की पढ़ाई का लेवल जो है वो इंटरनेशनल लेवल का है दोस्तों, ठीक है। चलो about the National Medical Commission दोस्तों, तो इनको बनाया गया था 25 सितंबर 2020, हेडक्वार्टर दिल्ली दोस्तों। एंड डॉक्टर सुरेश चंद्र शर्मा जो हैं वो चेयरपर्सन इस समय है, Suresh Chandra Sharma chairperson of the National Medical Commission. एक पॉइंट दोस्तों हमारा ये हो गया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं भाई, देखिए तो ये इंफॉर्मेशन मैं ऑलरेडी कल आपको पढ़ा चुका हूं, ठीक है। देखो तो Lok Sabha passes women reservation bill with the forty four five four is to two majority guys. हालांकि देखिए दोस्तों आपको जान के खुशी होगी कि हमारे राज्यसभा में भी बिल पास हो गया और वहां तो अपोजिशन कोई था ही नहीं, मतलब पूरा सन्नाटा पूरा छा गया पूरा, मतलब पूरा बिल जो है विदाउट एनी मतलब अपोजिशन वोट ये पास किया गया। तो हमारे देश में गाइस महिलाओं को मतलब आ, मेरी तरफ से बहुत बहुत बधाई हो कि आप लोग अब भारत के बहुत बड़े प्लानिंग में हिस्सा लेने वाली हैं आप लोग। हाँ, भविष्य में आपके पास करियर की अपॉर्चुनिटी ये भी, बिकॉज थर्टी थ्री रिजर्वेशन आपको मिल रहा है in the state assembly as well as in the Lok Sabha in the Rajya Sabha. बहुत बड़ी बात है ये, एक बहुत बड़ा कदम है ये। हालांकि ये हम हम कौन डिसाइड करते हैं आपका हिस्सा क्या होने वाला है, ये हम डिसाइड करने वाले है ही नहीं है आपका हिस्सा क्या होने वाला है, क्योंकि इस धरती को, सृष्टि को चलाने वाले आप लोग हैं। हाँ, हमें मैनेज करने वाले आप लोग हैं, सब कुछ करने वाले आप ही लोग हैं, तो हमें कौन ये है। लेकिन ठीक है, गवर्नमेंट की हम बात कर रहे हैं तो ठीक है, आपके सामने सारी चीजें। तो भारत सरकार ने एक प्रस्ताव लाए थे कि लोकसभा, राज्यसभा और स्टेट असेंबलीज में महिलाओं को 33% का रिजर्वेशन मिलना चाहिए, तो वह मिल गया है लोकसभा और फिर राज्यसभा दोनों ने इस बिल को पास कर दिया है। राष्ट्रपति का असेंट बाकी हो तो मिल ही जाएगा आपको। लेकिन दोस्तों 24 वाले इलेक्शन में काम नहीं करेगा, ये काम करेगा 29 वाले इलेक्शन से। ठीक है, चलिए आइए बात करते हैं भाई आप लोग। हाँ, तो Lok Sabha passes women's reservation bill with 454:2 majority, ये मैं कल पढ़ा चुका हूं आपको ना। ठीक है, फिर देखो एक बार, the Lok Sabha pass the constitution 128th amendment bill 23। इसी ध्यान देना बेटा, ये कौन सा बिल था, ये कौन सा बिल था? तो ये हमारे संविधान का 128वां संशोधन बिल था। इसे मत भूलना, ये एग्जाम में आएगा दोस्तों। हाँ, 23 नाम क्या था बेटा? Women reservation bill, which reserve one third of the seat in parliament and state legislative assembly of all women दोस्तों, वही मतलब 33%। ठीक है, तो 454 member of parliament voted in favour of the bill while two voted against it, यानी दो वोट पड़े अगेंस्ट में। The bill was introduced by the union minister of law, कौन बेटा? अर्जुन राम मेघवाल, ये हम पहले ही बात कर चुके हैं। ठीक है, the bill was pass after an 8 hour debate with 60 member participating, यानी कि इस बिल को पास करने में 8 घंटे लगे, 8 घंटों की बहस हो रही थी और 60 लोग इसमें कर रहे थे पार्टिसिपेट, 60 लोग दोस्तों। तो 8 घंटे लगे इस बिल को पास होने में। मैंने पहले ही आपसे बोला था, इस बात को आप मानेंगे, मैंने पहले आपसे बोला था कि हमारे प्रधानमंत्री जी ने जो <coughs> जो स्पेशल सेशन बुलाया है उसमें ये बिल पास होगा, देख लीजिएगा। तो थोड़ा हम भी समझते हैं चीजों को, है ना। रुक जाओ, पानी पी लें थोड़ा।
ठीक है इस आगे बढ़े, अब बात करते हैं आपसे, ये देखिए ये है महिलाओं की स्थिति इस समय हमारे देश में। हाँ देखिए दोस्तों क्या बोला गया, लोकसभा टोटल मेंबर की हम बात करेंगे इस, तो इस समय 543 मेंबर है दोस्तों, और जो 2019 में इलेक्शन हुआ गाइस उसके हिसाब से हमारे देश में टोटल इक्यासी महिलाएं हैं इसमें पार्लियामेंट लोकसभा में, यानी गाइस 15% कुछ है मतलब इस समय। आप ये सब छोड़ दो, मतलब हालांकि देखो तो हर साल इसमें बढ़ोतरी मिलेगी आपको लोकसभा में, मतलब उन्नीस सौ बावन की बात करें चौबीस महिलाएं थी, तो धीरे धीरे हर साल में महिलाएं बढ़ी हैं दोस्तों। तो उन्नीस में इक्यासी महिलाएं हैं दोस्तों, याद रखिएगा इस पॉइंट को। आप ये सब छोड़ देना, हाँ बहुत डेटा हो जाएगा वरना पढ़ नहीं पाओगे आप। ठीक, राज्यसभा गाइस, तो बेटा राज्यसभा की बात करें तो दो हज़ार बाईस की बात करें लास्ट में, तो टोटल मेंबर दो सौ पैंतालीस दोस्तों होते हैं, जिसमें इस समय उनतीस महिलाएं हैं, करीब बारह परसेंट। ठीक है, women in the union council of minister दोस्तों, हाँ यानी कितनी मिनिस्टर बेटा बनी है, तो उन्नीस में थर्टीन मिनिस्टर मिनिस्ट्री मतलब महिलाओं के पास है गाइस। ठीक है, तो ये तो डेटा है हमारे सामने लोकसभा में, राज्यसभा मिनिस्ट्रीज में गाइस। हाँ और देख लीजिए तो क्या लिखा है, average share of women MLA in state legislative guys, तो राजस्थान में थर्टीन पॉइंट एट परसेंट, हालांकि आठ से लेकर अठारह तक है। अब डेटा इतना यार तुम लोग को काम आने वाला नहीं है, पुराना डेटा है, छोड़ दो ये सब छोड़ देना। ये देख लेना उन्नीस में कितनी महिला है, एग्जाम में था भाई कि भाई उन्नीस के इलेक्शन जब हुए हैं तो इस समय लोकसभा में कितनी महिलाएं या राज्यसभा में, तो ये सब पूछा सकता है आपसे। तो उन्नीस का आप लोग याद कर लीजिएगा, बाकी सब छोड़ दीजिएगा। हाँ बाकी सब छोड़ दीजिएगा। तो लोकसभा का इस इक्यासी महिलाएं, राज्यसभा उनतीस महिलाएं, ये जरूर पढ़ देना दोस्तों। हाँ आगे बढ़ते हैं, चलिए दोस्तों आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे इनॉग्रेशन की। और यहाँ पे आपके लिए हमारे पास पहली इंफॉर्मेशन क्या है, PM Modi to lay foundation stone for the Lord Shiva theme based stadium in Uttar Pradesh Varanasi. बहुत बढ़िया स्टेडियम बन रहा है, ठीक है इस। तो पीएम, पीएम नरेंद्र मोदी ने फाउंडेशन स्टोन ये रखेंगे, रखेंगे ठीक, for Lord Shiva theme stadium in UP. मतलब जो पूरा स्टेडियम होगा दोस्तों वो शिवा थीम पर होगा, लॉर्ड शिवा थीम पर होगा, ठीक है। कैसे आपको दिखाते हैं पूरी इंफॉर्मेशन देखिए। तो prime minister Narendra Modi is scheduled to lay the foundation stone for a Lord Shiva theme cricket stadium in Varanasi Uttar Pradesh. ठीक है, तो वाराणसी में बन रहा है स्टेडियम। मैं तो इसी में खुश हूं कि चलो वाराणसी में स्टेडियम बनना, बगल में कम से कम मैच देखने चले जाएंगे, वरना हमारे पास तो सबसे पास लखनऊ है मिर्जापुर के, ठीक, जहाँ स्टेडियम है, और कानपुर। तो कानपुर मैच होता नहीं है, लखनऊ भी दूरी है यार चार सौ किलोमीटर, तो वाराणसी बगल में ही है हमारे। तो मैं इसी में खुश हूँ कि चलो वाराणसी में कम से कम इंटरनेशनल स्टेडियम बनेगा दोस्तों। ठीक, आगे बढ़ते हैं देखिए। और ये किसके थीम बेस है, लॉर्ड शिवा, मतलब दोनों अपने ही लोग हैं, शिवा भगवान है ना। The stadium is being design with a Lord Shiva theme with the entrance and lounge resembling his damru. दोस्तों देखो मैं दिखाता हूं आपको गाइस, ये देखो।
तो यहाँ पे आपको डमरू दिखाई पड़ रहा है, ये देख लीजिए आप लोग, हाँ डमरू टाइप का। तो जो एंट्रेंस है गाइस और जो लाउंज होगा वो डमरू के शेप का होगा। The roof built in the shape of a crescent moon, यानी गाइस जो छत होगी बेटा वो चंद्रमा की तरह होगी। कैसे, आप देख लो चाहे तो, आप देखो यहाँ पे देखो गाइस, ये देखो, ये हो गया चंद्रमा गाइस, हाँ ये देखो पूरा, ये हो गया पूरा चंद्रमा गाइस। हाँ लाइट देख रहे हो, त्रिशूल की तरह लाइट देखो, लाइट देखो त्रिशूल की तरह, हाँ तो मतलब क्या है, एंट्रेंस और लाउंज जो डमरू की तरह होगा बेटा, जो छत होगी पूरे वो चंद्रमा की तरह होगी, और जो फ्लड लाइट लगी है वो त्रिशूल की तरह होगी दोस्तों, ठीक है। देखिए तो क्या लिखा है, and the standard and the stands inspired by the Ganga Ghat दोस्तों, ठीक है। और बेटा स्टैंड कैसे बनेंगे इसके, तो जो इसके स्टैंड बनेंगे, स्टैंड मतलब बैठने वाला, वो घाट में जो है सीढ़ियां होती हैं उस टाइप के बनेंगे दोस्तों। तो मतलब पूरा का पूरा शंकर जी के थीम बेस पर ये स्टेडियम बनने वाला है, छत से लेकर लाइट से लेकर बैठने, मतलब जो बैठ स्टैंड होगा बेटा सब कुछ मिलेगा, और लाउंज वाउंज देख लीजिए आप। तो ये इंफॉर्मेशन आपको हम दे रहे हैं, ठीक है देखिए, the stadium will be built on a 31 acre campus and will have a capacity of the 30,000 spectator दोस्तों, यानी गाइस इसकी क्षमता होगी 30,000 दर्शकों की, और ये 31 एकड़ में बनेगा दोस्तों। The stadium will cost around 450 crore rupees to build, यानी 450 करोड़ रुपए इसकी लागत आएगी बनने में, ठीक है। और the Lord Shiva theme stadium in Uttar Pradesh is being design by the Larsen and Larsen and Toubro. तो इसको डिजाइन कौन किसने किया बेटा, लार्सन एंड टुब्रो ने किया इसको डिजाइन। तो यहाँ पे आपकी इंफॉर्मेशन दोस्तों आई थिंक खत्म हो जाएगी, तो ध्यान से पूरी इंफॉर्मेशन, हाँ देखिए एरिया कितने एरिया में बेटा बन रहा है दोस्तों, हाँ कॉस्ट कितनी आ रही है इसकी, किसने डिजाइन किया है, ये सब पॉइंट आपके लिए बहुत जरूरी दोस्तों। Design by the Larsen and Toubro, ठीक। कॉस्ट कितनी है, 450 करोड़ रुपए। एरिया कितना है, 31 एकड़, एक बार देख लो एरिया 31 एकड़ दोस्तों, हाँ। और कैपेसिटी कितनी है दोस्तों, तो कैपेसिटी इसकी कितनी हो गई बेटा, 30,000 दर्शक की हो गई। बाकी बातें आपको याद रहेंगी मुझे पता है, क्योंकि भगवान शिव की बात हो रही है दोस्तों, और क्या बोलूं मैं, हाँ बड़ा मुझे अच्छा लग रहा है, अंदर से अच्छी फीलिंग आ रही है बहुत कि स्टेडियम में अब चलो मैच देखने जाएंगे, हाँ। तो ये पॉइंट गाइस हमने आपको इन्फॉर्मेशन दे दी। आगे <coughs> बढ़ेंगे दोस्तों, बात करेंगे स्पोर्ट्स की। अब गाइस स्पोर्ट्स में हमारे पास इंफॉर्मेशन देखें तो आईसीसी रिलीजेस ऑफिशियल एंथम दिल जश्न बोले, यूट्यूब पे पड़ा हुआ है, मैं देख रहा था पाकिस्तानी चैनल, तो उनको इससे भी दिक्कत है।
आप लोग बोल रहे हैं मैं पाकिस्तान को रोस्ट करता, मैं रोस्ट नहीं करता पाकिस्तान, मैं क्यों करूंगा भाई, मैं बस आपको वहां की इंफॉर्मेशन देता हूं। तो वो बोल रहे थे जश्न क्यों यूज किया गया वर्ड, जश्न हमारा उर्दू वर्ड है, वो हमें करना चाहिए था, हिंदी में क्यों हो रहा है ये सब। तो मैं सुन रहा था बस उनको, तो मैं सुन के इन्हें बोलते कि मैं हंसता हूँ बस, मैं रियलिटी बता रहा हूँ, मुझे केवल हंसी आती है कि भगवान ने मतलब इंटरटेनमेंट इंडस्ट्री पाकिस्तान में क्यों नहीं बनाई है, इनको मौका देना चाहिए इन लोग को, काफी टैलेंटेड है ये लोग यार। एक बंदा बोल रहा था क्या कि सबूत क्या है कि चंद्रमा के, अरे चंद्रमा पे हम गए, ये हमारा चंद्रयान थ्री है, और बोले सबूत दीजिए उनको कि मोदी जी बोले कि लो सबूत लो भाई तुम यहाँ पे है ना, फिर सबूत क्या है, ठीक है। चलो फिलहाल मुद्दे की बात करते हैं। तो आईसीसी रिलीज ऑफिशियल एंथम दिल जश्न बोले for men's cricket world cup दोस्तों। हाँ देखिए, तो आईसीसी ने रिलीज कर दिया बेटा क्या official anthem for the 23 men's cricket world cup, title Dil Jashn Bole दोस्तों। ध्यान देना, ये लॉन्च किया आईसीसी ने, बीसीसीआई नहीं बेटा। तो इसीलिए पाकिस्तान में मिर्ची लग रही है कि ये हिंदी में कैसे लॉन्च हो गया, मतलब भाई आईसीसी है ना, तो उसे सबको देखना पड़ेगा। तो दिल जश्न बोले जो एंथम है वाई इन हिंदी, ये इनका मतलब वो था क्वेश्चन था, ठीक है। तो दिल जश्न बोले कि हम बात कर रहे हैं, आगे बढ़ते हैं। The anthem feature Bollywood superstar Ranveer Singh and is compose by the Pritam with lyrics by the lyrics by the नाम क्या इनका, श्लोक लाल, श्लोक लाल एंड सावेरी वर्मा दोस्तों। सावेरी वर्मा के बोल हैं, मतलब इन्होंने, अच्छा गाइस ठीक है। तो इस एंथम में बॉलीवुड के सुपरस्टार रणवीर सिंह जी हैं, ठीक। प्रीतम ने इन्हें कंपोज किया इस सॉन्ग को दोस्तों, जबकि श्लोक लाल और सावेरी वर्मा के बोल हैं, मतलब लिरिक्स इनकी है दोस्तों, ठीक। सारे पॉइंट देख लो, ठीक है। इसकी इसमें किसने मतलब फीचर, मतलब कौन इसमें प्रेजेंट हुआ है, तो Ranveer Singh, compose by the Pritam, और लिरिक्स किसकी है, तो ये है श्लोक लाल और सावेरी वर्मा। तो इसे भूलना मत, यही सब क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं दोस्तों, ठीक है। अब गाइस चलो, अब ध्यान से पढ़ना। यहाँ गाइस हम क्या बात करेंगे, आईसीसी वर्ल्ड कप की दोस्तों, ठीक। ध्यान से मेरी बात सुनना बेटा, पहले यहां पर आते हैं। तो 2023 का मैस्कॉट क्या है दोस्तों, मैंने पढ़ा था ना बेटा, क्रिकेटो मेल एंड क्रिकेटा फीमेल दोस्तों, ठीक, ये हमने पढ़ा है बेटा आपको। अच्छा, द तेईस ब्रांड एम्बेसडर कौन है बेटा, शाहरुख खान। तेईस कहां पे हो रहा है, इंडिया में। और ये कौन सा एडिशन है बेटा, थर्टीन एडिशन है, ठीक। ये चार पॉइंट तो आपके लिए बड़े इंपॉर्टेंट है दोस्तों। उसके बाद गाइस क्या बोला गया, इंडिया ने इसके पहले तीन बार ऑलरेडी होस्ट किया है, मतलब गाइस ये चौथी बार होगा जब इंडिया होस्ट कर रहा है वर्ल्ड कप को। 87 में, 96 में, 11 में, और अब दोस्तों चौथी बार दोस्तों। इंडिया दो बार जीता गाइस, एक बार 83 में और एक बार 11 में, ठीक है। इसके पहले की बात करें बारहवां एडिशन गाइस, तो बारहवां एडिशन 19 में कहां पर हुआ था, इंग्लैंड में हुआ था, ठीक है। विनर इंग्लैंड था इसके पहले दोस्तों, यानी गाइस डिफेंडर कौन है इस बार, इंग्लैंड है।
ये भी याद रखिएगा। बाकी ये सब और पॉइंट्स हैं गाइस, फॉर एग्जांपल कब से शुरू हुआ था, तो पहला वर्ल्ड कप 75 में हुआ था, कहां पर? इंग्लैंड में ही हुआ था दोस्तों, पहला, पहली बार। ये सब पॉइंट आप चाहे पढ़ने चाहे छोड़ दें, लेकिन आपके लिए ये पॉइंट काफी इंपॉर्टेंट एग्जाम के लिए दोस्तों, ठीक है। दोस्तों आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे आपसे next information, ICC player of the month 2023 की बात करेंगे इस, हाँ तो Babar Azam and the and the Arlene Kelly back, इन्होंने अपना अगस्त मंथ का ICC player of the month जीत लिया है दोस्तों। बाबर आजम की एक इनिंग थी नेपाल के अगेंस्ट में 150, जिसकी वजह से ये बन गया अगस्त मंथ के प्लेयर ऑफ द मंथ। ठीक है, आइए पूरी इंफॉर्मेशन दिखाते हैं आपको। देखिए तो ICC men's player of the month for the August ये बने Babar Azam from the Pakistan, and ICC women's player of the month दोस्तों ये बनी है एर्लिन कैली, ये है आयरलैंड से दोस्तों। अब गाइस बाबर आजम तीसरी बार बने, बाबर आजम तीसरी बार बने हैं ICC player of the month male category, और ऐसा होने वाले ये पहले प्लेयर हैं दोस्तों। दो लिखा भी होगा, पाकिस्तान स्किपर मतलब captain Babar Azam become the first player to win 3 ICC men's player of the month prize with August term दोस्तों। हाँ तो गाइस यहां तक क्या बात कर रहे हैं कि पाकिस्तान कप्तान बाबर आजम अगस्त की जीत के साथ ही 3 बार आईसीसी बने हैं मेंस प्लेयर ऑफ द मंथ, तो ये पहले खिलाड़ी हैं दोस्तों जो 3 बार बने गाइस। हाँ चलिए अब इस साल की बात करते हैं, तो हमने आपको जैन से लेकर अगस्त तक की इंफॉर्मेशन दे दी है कि भाई मेल में कौन बना है प्लेयर ऑफ द मंथ और फीमेल में। आपके एग्जाम में क्वेश्चन बन सकते हैं, ध्यान से देखिएगा, ठीक है। पहले ही बने हुए, पहले ही बने हुए हैं, ठीक है। चलिए गाइस आगे बढ़ेंगे, अब बात करेंगे डिफेंस की दोस्तों। तो डिफेंस में हम लोग दोस्तों क्या बात करने वाले हैं, चाइना दोस्तों। हाँ एक्चुअली गाइस क्या कि जो हमारा एलएसी वाला एरिया है, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल, मतलब between India and the China दोस्तों। हाँ तो गाइस एक्चुअली चाइना के पास भले कितने टैंक हो, भले कितने सैनिक हो दोस्तों, लेकिन गाइस जो एरिया है ना ये एलएसी वाला, वो कहीं ना कहीं भारत को फेवर करता है। मतलब फिर मतलब गाइस क्या है कि भाई वो पहाड़ी एरिया है, आप टैंक थोड़ी ला पाओगे वहां पर, आप टैंक ला नहीं पाओगे दोस्तों, एयरफोर्स से भी आप सटीक हमला कर नहीं पाओगे, तो आपको आर्मी का यूज करना पड़ेगा। तो एलएसी पर दोस्तों इंडियन आर्मी चाइनीज आर्मी के बीच में अगर जंग हो जाए भाई, तो वो सिंपल सी बात है, बराबरी का जंग हो दोस्तों का पहले तो, और हमें बेनिफिट मिले क्योंकि हमारे सैनिक ऑलरेडी इस एरिया में रहने के आदी हैं भाई। सियाचिन ग्लेशियर पूरे दुनिया का सबसे ऊंचा और ठंडा युद्ध क्षेत्र हमारे पास है, तो हमारे सैनिक को हैबिट है। और इंडिया ने बड़ा अच्छा टैक्टिक्स डेवलप भी किया दोस्तों। हमने गाइस लद्दाख में, अरुणाचल प्रदेश में, सिक्किम में वो सैनिक बेटा वहां पर उतारे हैं जो वहीं के लोकल हैं, ताकि उनको सांस लेने में, वहां के एटमॉस्फेयर में दिक्कत ना होने पाए। और चाइना वाले ने कहां से भेजा है? अपने शहरों से भेजा बेटा। तो इसीलिए इंडिया ने बहुत मारा था इनको जब गलवान वैली के बाद ये मिले हैं, जहां भी मिले हैं दोस्तों, इंडिया ने बहुत मारा इस बार इनको। हाँ इसीलिए में आए इंडिया। हाँ दोस्तों तो मैं ये क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि चाइनीज आर्मी ने अभी दोस्तों जो मैं कल पढ़ा रहा था, शायद आपको याद होगा, जो मैंने मॉक टेस्ट लिया था गोभी टैक्टिक्स दोस्तों, तो चाइनीज आर्मी आज के लिए अडॉप्ट कर रही है नई टैक्टिक्स दोस्तों। तो इंडियन आर्मी खबर मिली है कि चाइनीज आर्मी जो है वो एलएसी पर लैंडमाइंस लगाने वाली है बहुत बड़ी मात्रा में। हाँ, उसके अगेंस्ट में देखिए दोस्तों, विभव इंडियन आर्मी का, इंडियन आर्मी ने इंडक्ट किया है 600 self neutralise anti tank mine with safety mechanism दोस्तों। हाँ, तो एंटी टैंक देखो, तो बेटा इस समय क्या कि एलएसी पर क्या है दोस्तों कि ये आपके जो ये हैं चाइनीज सोल्जर हैं, ये टैंक वैंक भी लेके आ, आ रहे हैं दोस्तों जो इनका है। तो हमने क्या किया बेटा, तो हमने इनका एक क्रॉस किया है एंटी टैंक के लिए विभव दोस्तों। क्या है बेटा पूरी इंफॉर्मेशन देखिए ध्यान से। The Indian Army has inducted 600 self neutralise anti tank mine called Vibhav दोस्तों। यानी भारतीय सेना ने विभव नाम का 600 स्वनिष्क्रिय एंटी टैंक बारूदी सुरंगों को शामिल किया है। तो उनके टैंक के लिए, उनके टैंक के लिए हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग लैंड माइंस बिछा रहे हैं। वो मैंने गलत बोल दिया, थोड़ा कर दिया था। इनके टैंक के लिए हम लोग ने अपने लैंड माइंस दोस्तों ले लिए हैं। नाम क्या, विभव नाम है इसका दोस्तों। हाँ, आगे बढ़िए, देखिए क्या बात है। Vibhav the point attack anti tank munition was developed in collaboration with the DRDO and the Kalyani Group of the Indian Army. ये पुणे में है, Kalyani Group of the Indian Army का एग्जाम। देखो, तो ये थोड़ा सा मैंने उल्टा बोल दिया था। चाइनीज आर्मी जो है दोस्तों वो अभी जो अपना बना रही है एलएसी पर, जो इनका डेवलपमेंट है, वहां कई सारे टैंक हैं गाइस। तो इस टैंक को निष्क्रिय करने के लिए हम लोग ये लैंड माइंस देख रहे हैं गाइस, एंटी टैंक माइंस हैं दोस्तों। ठीक है गाइस, नाम क्या है दोस्तों, विभव नाम है। Vibhav develop by the DRDO and Kalyani Group of the Indian Army. Indian Army का अपना manufacturing unit Kalyani group Pune में है दोस्तों, इसे याद कर लेना बस। तो विभव क्या है दोस्तों, तो विभव आपका बेटा क्या है, ये आपका एंटी टैंक माइंस है, ठीक। तो जो इंडियन आर्मी आपकी एलएसी पर चाइनीज के अगेंस्ट में यूज कर सकती है, अगर वो लोग आते हैं तो एसएम के यूज करेंगे, ठीक है। तो गाइस विभव नाम है इसका, develop by the DRDO and the Kalyani Group, ठीक है गाइस। आगे बढ़ते हैं, अब बात करेंगे समिट की। सुबह सुबह इतना पढ़ते हैं ना भाई, देखो बहुत सिंपल सी बात है। सुबह सुबह एक तो नींद में रहते हैं, देखते थे क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, तो पूरी कहानी एग्जैक्ट, जैसे कई बार क्या होता है डेटा में दिक्कत हो जाती है, हमारी दिक्कत नहीं है भाई, हमने जहां न्यूज से लिया है, जहां से पेपर से लिया है, उनमें दिक्कत है, लेकिन कोई वेरीफाई नहीं कर पाते। तीन चार सोर्स से वेरीफाई करने के बाद ही हम पढ़ाते हैं। अगर मान लो टाइम नहीं है, वेरीफाई नहीं किया, वहीं पर गड़बड़ी होती है बस, ठीक है। इस आगे बढ़े, समिट एंड कॉन्फ्रेंस की बात करें भाई लोग, देखो देखो तो तेरहवां तेरहवां Indo Pacific Army Chief Conference to be held in the Delhi दोस्तों। हाँ, तो तेरहवां इंडो मतलब इंडिया, तो पैसिफिक का मतलब क्या होता है, पैसिफिक का मतलब होता है पूरे Asian countries, Australia, New Zealand, USA.
लेकिन यहाँ पर दोस्तों क्या बात हो रही है, यहाँ बात हो रही है केवल इंडिया और अमेरिका की। लिखे हम क्या है, तेरहवां Indo Pacific army chief conference दोस्तों, हाँ ये दिल्ली में हुआ गाइस। पूरी इंफॉर्मेशन देखिए तो Indo Pacific army chief conference तेरहवां एडिशन दिल्ली में हुआ दोस्तों, hosted by Indian army and the US army Pacific. तो इसमें हमने बुलाया है मतलब, मतलब hosted by Indian and the US army जो मतलब हेड है। तो भाई ये पैसिफिक का मतलब क्या हुआ, पूरा ये एरिया जो आपका होता है ना, मतलब जैसे फॉर एग्जांपल ये इंडिया है दोस्तों, इसके बाद जो एशियन कंट्री है, ऑस्ट्रेलिया है, न्यूजीलैंड है, आगे यूएसए दोस्तों। तो इसे हम पूरा क्या बोलते हैं, इसे हम बोलते हैं इंडो पैसिफिक बोलते हैं। तो इंडो पैसिफिक जो देश है उनकी आर्मी का कॉन्फ्रेंस दिल्ली में हो रहा है, hosted by the India and the US, क्योंकि दो मेन देश हैं इसमें दोस्तों, ठीक है। तेरहवां एडिशन था गाइस। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, देखिए क्या लिखा बेटा, इंडिया होस्ट इनॉग्रल मतलब पहली बार UNCI UNITRAL TRAL, UNCI TRAL South Asia conference दोस्तों, ध्यान देना। तो भारत ने होस्ट किया पहला एडिशन, देखो पहली बार UNCITRAL South Asian conference. बेटा ये क्या है दोस्तों, ध्यान से देखिएगा, देखो तो United Nation Commission on International Trade Law, ये इसका नाम दोस्तों, United Nation Commission for International Trade Law, United Nation Commission on International Trade Law, ये पहली बार हो रहा है, ठीक, दिल्ली में हुआ, hosted by the Ministry of External Affairs and UNCITRAL, United Nation Commission on International Trade Law, ठीक है। इस पहला एडिशन दिल्ली में हुआ इसका, ठीक है। आगे बढ़ते हैं भाई लोग, ऑबिचुरीज की बात करते हैं गाइस। तो ओडिशा के चीफ मिनिस्टर नवीन पटनायक जी की बड़ी बहन और काफी फेमस लेखिका दोस्तों, नाम क्या है इनका, गीता मेहता, इनका दोस्तों निधन हो गया। Renowned writer Geeta Mehta passed away guys. Geeta Mehta ji ये Indian American writer and film maker थी दोस्तों। इन्हें 19 में पद्मश्री अवार्ड मिला था गाइस। और Mehta was the elder sister of the Odisha chief minister Naveen Patnaik ji, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और अब बात करते हैं डेज की। इंपॉर्टेंट डेज में हमारे पास इंफॉर्मेशन दोस्तों, International Week of the Deaf People, यानी गाइस ऐसे लोग जो सुन नहीं सकते उनका अंतरराष्ट्रीय सप्ताह, ये गाइस मनाया गया 18 से 24 सितंबर दोस्तों, ठीक है। देखिए 18 टू 24 सितंबर दोस्तों क्या मनाया गया, International Week of the Deaf People. इसकी थीम भी है a world where deaf people everywhere can sign anywhere दोस्तों। आगे बढ़ते हैं guys, World Alzheimer Day 21 सितंबर हमने ऑब्जर्व किया दोस्तों इसे। तो World Alzheimer Day 21 September, never too early never too late, ये इसकी थीम है दोस्तों।
ठीक है गाइस, आपके सामने फिर से रिवीजन के लिए हमने थीम दी हुई है गाइस, आगे बढ़ेंगे। अब बात करेंगे आपसे स्टेट लेवल इंफॉर्मेशन की, जहां पे हमारे इंफॉर्मेशन दोस्तों, हरियाणा टू गिव रुपीज पचास हजार रुपए for daughter of industrial worker दोस्तों। हाँ गाइस, हरियाणा में काफी सारी इंडस्ट्रीज हैं, गुड़गांव के आसपास, फरीदाबाद, ठीक है। तो जो इंडस्ट्रियल वर्कर्स हैं उनकी सैलरी बड़ी कम होती है, तो इंडस्ट्रियल वर्कर की बच्चियां जो हैं, जो हायर एजुकेशन करना चाहती है दोस्तों, तो उनको स्टेट गवर्नमेंट तरफ से पचास हजार रुपए मिलेंगे दोस्तों। ठीक है, देखिए पूरी इंफॉर्मेशन क्या है। हरियाणा चीफ मिनिस्टर खट्टर जी ने क्या बोला है, इन्होंने बोला है कि हम पचास हजार रुपए ग्रांट देंगे to the daughter of the industrial worker who are pursuing higher education to buy electric two wheeler दोस्तों। यानी ऐसी बच्चियां जो कि हायर एजुकेशन कर रही हैं, तो उनको इलेक्ट्रिक स्कूटर खरीदने के लिए पैसे दिए जाएंगे पचास हजार रुपए दोस्तों। और देखिए, apart from this the chief minister also announce an increase in the scholarship amount दोस्तों for the children of the industrial worker. यानी गाइस जो इंडस्ट्रियल के बच्चे हैं इनके स्कॉलरशिप में भी बढ़ोतरी की गई है। कितना बेटा देखिए, the scholarship amount will range from the ten thousand to twenty one thousand rupees guys, which will be available for student from the class 9 to those pursuing graduate and postgraduates. मतलब बेटा इसकी रेंज है दस हजार से लेकर इक्कीस हजार रुपए। वो डिपेंड करता है कि आप क्लास नाइन्थ में हो या ग्रेजुएशन में हो या पीजी में हो, तो अमाउंट बढ़ता जाएगा दस से लेकर इक्कीस तक गाइस। हाँ ठीक है गाइस, एक लास्ट इंफॉर्मेशन देख लीजिए बेटा। यूपी गवर्नमेंट ने क्या बोला है, उनतीस जून को हम क्या मनाएंगे, हम ट्रेडर्स वेलफेयर डे बेटा मनाएंगे। क्यों दोस्तों, देखो यहाँ ध्यान से, तो बेटा यूपी गवर्नमेंट ने डिसाइड किया है कि हम उनतीस जून को क्या मनाएंगे, ट्रेडर्स वेलफेयर डे। क्यों दोस्तों, the decision was taken to honour the memory of Danveer Bhamashah, a wealthy merchant who donated a large portion of his wealth to support Maharana Pratap in his fight against the Mughal. दोस्तों क्योंकि बेटा क्या है कि ये जो उनतीस जून है दोस्तों, तो हम ये मनाएंगे बेटा कितनी स्मृति में, भामाशाह जी, जिन्होंने अपने संपत्ति, ये एक बिजनेसमैन थे जिन्होंने अपने टाइम टाइम पर अपने संपत्ति का बहुत बड़ा पार्ट महाराणा प्रताप को डोनेट किया था। तो उनकी याद में दोस्तों उनतीस जून को ट्रेडर्स डे मनाया जाएगा उत्तर प्रदेश में। तो एक पॉइंट आपको ये हम बता रहे हैं। देख लीजिए दोस्तों फिर से एक बार क्या इंफॉर्मेशन है। तो यूपी गवर्नमेंट ने बोला है उनतीस जून को हम ट्रेडर्स वेलफेयर डे मनाएंगे टू ऑनर द इंडस्ट्रियलिस्ट। और उनतीस जून क्यों दोस्तों, फिर देख लीजिए, the decision was taken to honour the memory of Danveer Bhamashah. इन्होंने क्या किया था आपके सामने गाइस। ठीक दोस्तों आगे बढ़ते हैं और अब बात करेंगे आपसे एक लास्ट इंफॉर्मेशन दोस्तों। क्रिकेटर दीपक चहर जानते हैं आप लोग, इन्होंने अपना खुद का स्पोर्ट्स ब्रांड लॉन्च कर दिया बेटा। नाम क्या बेटा, क्या, डिनाइन। देखिए दोस्तों, तो इंडियन क्रिकेटर है Deepak Chahar, launch his own sports brand D9 sports guys. हाँ देख लीजिए, the brand currently offer a range of the product in five categories, sports shoes, merchandise मतलब कपड़ा, health supplement, protein powder and cricket equipment.
ठीक है गाइस, तो 29 की हम बात कर रहे थे, किसने लॉन्च किया आपको मालूम है गाइस। देखिए तो आज 22 तारीख है दोस्तों। देखिए तो आप लोग के लिए बेटा इंफॉर्मेशन है, take the free Unacademy bank exam scholarship test by team AVP। ठीक है guys, empower you learning and win exciting scholarship worth rupees 20 lakh. कैसे दोस्तों, देखिए अगर आप ये टेस्ट देते हैं गाइस तो आपको इस टेस्ट में दोस्तों 1 टू 5 रैंक पर 100% की आपकी फीस माफ हो जा रही है दोस्तों अनअकैडमी पर। 6-10 रैंक पर 75%, आप देख लीजिए, वैसे वैसे आपको डिस्काउंट मिलेगा। एनरोल कर लीजिए बेटा और टेस्ट को जरूर दीजिए आप लोग। हाँ तो टेस्ट आपको जरूर देना है दोस्तों। ठीक है, थैंक यू सो मच, अपना ख्याल रखिए। मिलते हैं आपसे 9:30 पे अनअकैडमी स्पेशल पे फॉर द एमसीक्यूज। ठीक है, थैंक यू सो मच।